Hello friends, good evening. स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Nagiya's learning Adda पर। जैसा कि RAS main English के लिए हम ऑफिसर बैच हमने स्टार्ट किया है, जिसमें english को हम लोग कवर करेंगे, जो कि 80 नंबर की आने वाली है। इसमें जो सबसे पहला टॉपिक है हमारा करेक्शन ऑफ the sentence. सबसे पहला topic correction of the sentence. जी हाँ, ये टॉपिक है जिस पर हम 4 क्लासें ऑलरेडी बना चुके हैं। 4 क्लासेस हो चुकी हैं। आज की ये क्लास है क्लास नंबर 5। अगर आपने पिछली क्लासें नहीं देखी हैं करेक्शन ऑफ the sentence की तो ज़रूर देखिए। और आज की इस क्लास में हम फिर आगे बात करने वाले हैं correction of the sentence topic की। तो इस करेक्शन ऑफ the sentences ये हमारा फर्स्ट टॉपिक है। और इससे पहले फिर बता दूं आपको 4 क्लासेस हो चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो उनको देखिए। और इस 5th number class की शुरुआत करते हैं आज यहाँ से। तो दोस्तों यहाँ से स्टार्ट होने वाली है आज 5th class. 5th class में आज हम बात करेंगे कुछ और रूल्स की। जैसे इसमें सबसे पहला रूल है आज का करेक्शन ऑफ the sentence में आज फिर हम दैट की ही बात करने वाले हैं दोस्तों। दैट, इस दैट का क्या यूज़ होता है, दैट के कुछ यूज़ हमने पिछली क्लास में पढ़े थे। आज हम एक रूल और पढ़ने जा रहे हैं कि no preposition, no preposition, no preposition before that. That से पहले प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं होगा। इसका हिंदी अर्थ क्या है कि दैट से पहले प्रीपोजिशन का यूज़ नहीं किया जाता है। अगर सेंटेंस में दैट से पहले प्रीपोजिशन आ गया तो फिर सेंटेंस में एरर मानी जाएगी। जैसे मान लो ये क्वेश्चन है कि the medicine, sentence है the medicine of that, the medicine of that alcohol is a component should not be given, should not be given to the children. ऐसी दवाइयाँ जिनमें अल्कोहल हो बच्चों को नहीं देनी चाहिए। ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी और ये डी। अब आपको इस सेंटेंस में एरर बतानी है, एरर कहाँ है, गलती कहाँ है। तो दोस्तों हमने रूल क्या लिखा था कि दैट से पहले प्रीपोजिशन नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर ये रहा दैट और ये रहा प्रीपोजिशन ऑफ, तो ये नहीं आना चाहिए। ये गलती कौन से पार्ट में, ए पार्ट में। तो इस सेंटेंस में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए। जिस पार्ट में गलती होती है वही हमारा आंसर होता है।
ठीक है, तो जिस पार्ट में गलती होगी वही हमारा आंसर होगा। यहाँ पर आपको बात समझ में आ गई होगी। ये दैट का एक रूल है, इससे पहले भी हम दैट के रूल कर चुके हैं, ये दैट का दूसरा रूल है। अब इसके बाद अपन को दैट का एक और रूल देखना है, वो क्या है उसको यहाँ से देखेंगे। अगला रूल ये है कि अगर किसी सेंटेंस में the same, the same, the little, the same, the little, the few या the only, the only, ये सेंटेंस में आपको दिखे तो ऐसे सेंटेंस में आपको दैट का यूज़ करना है और किसी का नहीं। अक्सर दैट के स्थान पर who, whom, whose, which या दैट आता, विच आता है, जो कि गलत होगा। अब इनको अपन एक सेंटेंस से समझते हैं, एक कुछ सेंटेंसेस से समझते हैं। जैसे I have, sentence ये है, I have the same car, I have the same car which you have, which you have. मान लीजिए कि ये कोई सेंटेंस है। अब मैं यहाँ पर NE लिख रहा हूँ, इससे आप समझ जाओ नो एरर है, इसका अर्थ क्या है, नो एरर। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट, ये सेंटेंस का सी पार्ट और ये डी। अब आपसे पूछा जाए कि सेंटेंस में कहाँ गलती है, तो हमने देखा कि यहाँ सेंटेंस में क्या आ रहा है, the same, और the same आ रहा है तो फिर क्या आना चाहिए, दैट। तो यहाँ पर सेंटेंस में विच का यूज़ नहीं होना चाहिए, the same के साथ दैट आता है, विच नहीं आता, तो ये सेंटेंस में एरर है, यहाँ पर एरर है ये। और ये एरर कहाँ है, सी पार्ट में। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी। जहाँ गलती होती है वही हमारा आंसर होगा। अब इसी तरह दूसरा क्वेश्चन है कि man is the only animal, man is the only animal which can think. मनुष्य एकमात्र ऐसा पशु है जो सोच भी सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट और ये NE, it means no error. अब इस सेंटेंस में क्या आ रहा है, the only, the only आ रहा है तो फिर विच नहीं आ सकता, फिर सेंटेंस में क्या आएगा, दैट। अब ये गलती कहाँ है, सी पार्ट में, तो आंसर सी होगा। इस तरह से the little, the same, इन सब के साथ अपन किसका यूज़ करते हैं, दैट का। और सेंटेंस देखें अपन, एक सेंटेंस और देखें, जैसे the little, the little money, the little money that I had, I spent on this house, on this house. जो थोड़ी बहुत मात्रा में मेरे पास पैसा था मैंने इस घर पर खर्च कर दिया। अब यहाँ पर the little की वजह से हम सेंटेंस में दैट का प्रयोग कर रहे हैं, इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है और ये सेंटेंस सही है। तो ये दोस्तों करेक्शन ऑफ the sentence का एक रूल है। अब आगे बढ़ते हैं कुछ अगले रूल्स के लिए। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अब एक नेक्स्ट रूल की। अब आपको याद रखना है कि अगर सेंटेंस में सब्जेक्ट वन है, अगर किसी सब्जेक्ट का सेंटेंस का सब्जेक्ट वन है तो ऐसे सेंटेंस में आगे हमें वंस का यूज़ करना है। अगर आपने इस सेंटेंस में हिज का, हर का, आर का, योर का या देयर का यूज़ किया तो ये सेंटेंस गलत माना जाएगा। वन के साथ केवल और केवल वंस का ही यूज़ करना है आपको। कैसे यूज़ करना है दोस्तों, यहाँ पर देखते हैं अपन। जैसे मान लो ये सेंटेंस है कि वन should, question क्या है, one should love, one should love his country, one should love his country. इसका अर्थ है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश से प्रेम करना चाहिए। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट और ये डी पार्ट। अब सेंटेंस के स्टार्टिंग में क्या आ रहा था, वन, तो फिर यहाँ पर वंस आना चाहिए, हिज नहीं आएगा। यहाँ पर मिस्टेक ये है कि यहाँ पर वंस आना चाहिए क्योंकि वन है सब्जेक्ट तो आगे आएगा वंस। हाँ, तो फिर ये हिज वगैरह ये कहाँ आएंगे, ये ऐसे आ सकते हैं। अगर सेंटेंस का सब्जेक्ट समवन या फिर नो वन या फिर एवरीवन एवरीवन या फिर समबडी, नोबडी, एनीबडी, ऐसा कुछ भी आए, एनीबडी, तो फिर आपको क्या करना है, फिर आपको ऐसे सेंटेंस में हिज का यूज़ करना है, हर का फिर भी नहीं करना। अगर वन होगा जब तो आपको वंस का यूज़ करना है, अगर इनमें से कोई सब्जेक्ट हुआ तो हिज का यूज़ करना है। अब देखिए क्वेश्चन से कि एनीबडी, क्वेश्चन ये है कि anybody can get Anybody can get a government job, कोई भी व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर सकता है if they works hard. मान लो ये सेंटेंस है और ये नो एरर। अब देखो ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट, ये सेंटेंस का सी पार्ट और ये D. Anybody can get a government job, कोई भी गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर सकता है यदि वह इसके लिए मेहनत करे। तो यहाँ पर दोस्तों एनीबडी हमारा सब्जेक्ट है और अगर एनीबडी सब्जेक्ट है तो फिर हमें किसका यूज़ करना चाहिए, हिज का। तो हम यहाँ पर दे का यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर क्या होगा, ही या his, sorry अकेला हिज नहीं होगा, ही भी हो सकता है, हिज भी हो सकता है, हिम भी, सेंटेंस की डिमांड के अनुसार होगा। तो यहाँ पर सब्जेक्टिव केस चाहिए था, इसलिए हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, ही। तो anybody can get a government job if he works hard, कोई भी व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर सकता है यदि वह कड़ी मेहनत करे। तो इस तरह से यहाँ पर इन सब्जेक्ट की स्थान पर आप ही, his, him का यूज़ करेंगे, जबकि वन सब्जेक्ट होगा तो आपको किसका यूज़ करना है, वंस का। चलिए नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल क्या है, नेक्स्ट रूल को भी देख लेते हैं, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। नेक्स्ट रूल कहता है कि अगर सेंटेंस में नाइदर ऑफ, क्या नाइदर ऑफ या फिर either of, neither of, either of, one of या फिर नन ऑफ या फिर ईच ऑफ, इनमें से कुछ भी हो तो आपको क्या करना है, इनके साथ यहाँ पर जो सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट वो तो होना चाहिए प्लूरल, प्लूरल यानी कि बहुवचन, और इनके साथ जो वर्ब आएगी वो कैसी होगी, वो हो जाएगी सिंगुलर। इनके साथ सब्जेक्ट प्लूरल और वर्ब सिंगुलर। सेंटेंस से समझते हैं दोस्तों। जैसे मान लो ऊपर एक क्वेश्चन लिखते हैं अपन, जैसे अपने पास सेंटेंस ये है कि neither of two boys, neither of two boys are reading a book, reading a book, मान लो ये सेंटेंस है। अब देखो सेंटेंस में क्या आ रहा है, नाइदर ऑफ और टू बॉयज़, ये सब्जेक्ट प्लूरल हो गया, लेकिन वर्ब कैसी होनी चाहिए थी, सिंगुलर, तो यहाँ पर आर नहीं चलेगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, इज. इसी तरह मान लो अपन ऐसे लिखते हैं आइदर ऑफ Either of two girls, either of two girls is working hard, working hard, ये वाला सेंटेंस है। अब इसमें हमसे कोई पूछे कि कहाँ गलती है, तो आइदर ऑफ आ गया, सब्जेक्ट कैसा होना चाहिए, प्लूरल, तो टू गर्ल्स प्लूरल है, वर्ब कैसी होनी चाहिए, सिंगुलर, तो is singular है। इस सेंटेंस में कोई भी गलती नहीं है, ये सेंटेंस सही है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा इस टाइप के क्वेश्चन का। मान लो ये लिखा होता कि neither of his four sons, neither of his four sons looked after him, looked after him, neither of his four sons looked after him, NE, NE it means no error। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इस सेंटेंस में क्या एरर है। मान लो ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है और ये सेंटेंस का सी पार्ट है और ये डी। इस सेंटेंस में क्या एरर है ये पूछा जाए तो देखो यहाँ पर अपना रूल ये था कि नाइदर ऑफ हो या आइदर ऑफ हो या वन ऑफ हो या नन ऑफ हो या ईच ऑफ हो, सब्जेक्ट कैसा होना चाहिए, प्लूरल, वर्ब कैसी होनी चाहिए, सिंगुलर। तो यहाँ पर ये नाइदर ऑफ आ रहा है और सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल, फोर सन्स, और वर्ब कैसी आ रही है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ये सिंगुलर प्लूरल में सेम चलती है, इसलिए ये वर्ब की भी गलती नहीं है, यहाँ पर सब्जेक्ट की भी गलती नहीं है। गलती कहाँ है, गलती ये है कि ये नाइदर ऑफ नहीं आ सकता। ये क्यों नहीं आ सकता भाई? क्योंकि इसका रीज़न है। इसका रीज़न क्या है कि आइदर ऑफ, एक होता है आइदर ऑफ और एक होता है कौन सा, नाइदर ऑफ। आइदर ऑफ और नाइदर ऑफ का यूज़ केवल दो के लिए ही होता है, केवल दो के लिए। यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर तो चार हैं, तो चार हैं तो फिर अपने को किसका यूज़ करना चाहिए, वन ऑफ या नन ऑफ का। इनका प्रयोग दो से ज़्यादा के लिए होता है और इन दोनों का प्रयोग केवल दो के लिए होता है। इनका प्रयोग दो के लिए, इनका प्रयोग दो से ज़्यादा के लिए, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर फोर सन्स है इसलिए नाइदर ऑफ नहीं आ सकता। हम इसके स्थान पर क्या लिखेंगे, नन ऑफ। यहाँ पर नाइदर ऑफ के स्थान पर क्या होगा, none of his four sons looked after him. इसका अर्थ ये हुआ कि उसके चार पुत्रों में से कोई भी उसकी देखभाल नहीं करता है। लुक आफ्टर का अर्थ होता है देखभाल करना। तो दोस्तों ये एक रूल और है, ठीक है। उम्मीद है आपको रूल समझ में आ रहे होंगे। अब नेक्स्ट रूल की बात करेंगे। नहीं समझ में आया कोई रूल तो आप कमेंट कीजिए, आपकी जो डाउट है उसको तुरंत क्लियर करने की पूरी कोशिश की जाएगी।
नेक्स्ट रूल क्या है हमारा? नेक्स्ट रूल ये है कि एक होता है सेल्फ, वर्ड होता है सेल्फ, और एक होता है सेल्फ्स। सेल्फ और सेल्फ्स, ये जो वर्ड होते हैं ना, इनको हम इम्फेटिक भी कहते हैं, इनको हम इम्फेटिक प्रोनाउन भी कहते हैं और इनको हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन भी कहते हैं। ये दोनों टाइप के होते हैं, इम्फेटिक भी कहते हैं और रिफ्लेक्सिव भी कहते हैं। अब प्रश्न ये पैदा होता है कि रिफ्लेक्सिव कब कहते हैं और इम्फेटिक कब कहते हैं। मान लो कि सेंटेंस में कोई वर्ब है, वर्ब है यानी कि क्रिया है, और इन सेल्फ या सेल्स वाले शब्द का प्रयोग सेल्फ वाला या फिर सेल्फ्स वाला, इस शब्द का प्रयोग अगर इस वर्ब से पहले है जब तो हम इसको इम्फेटिक मानेंगे। यहाँ पर मैं ई लिख रहा हूँ, आप समझ जाना इम्फेटिक। और अगर वर्ब के बाद में इनका प्रयोग होता है, किसका, सेल्फ का या सेल्फ्स का, वर्ब के बाद में प्रयोग होता है ना, तो फिर हम इनको रिफ्लेक्सिव मानेंगे। मैं आर से लिख रहा हूँ इसको, तब अपने रिफ्लेक्सिव मानेंगे। लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है इसको इम्फेटिक और रिफ्लेक्सिव मानने से? हमारे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है? हमारे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है, वो ऐसे पूछा जा सकता है। हमारे एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, ये जो इम्फेटिक प्रोनाउन है ना, ये वाला, ये किसी सब्जेक्ट का, किसी वर्ब का अकेला सब्जेक्ट नहीं बन सकता, अकेला सब्जेक्ट नहीं बन सकता। बस ये बात आपको याद रखनी है कि ये अकेला किसी वर्ब का सब्जेक्ट नहीं बन सकता। कौन? इम्फेटिक। इम्फेटिक कौन होता है? या तो सेल्फ वाला वर्ड या सेल्फ। इम्फेटिक कब होता है? जब ये वर्ब से पहले आता है। तो ये वर्ब से पहले आएगा ना, तो अकेला वर्ब का सब्जेक्ट नहीं बन सकता। जैसे मान लो कि मैं ऐसे लिख दूं कि myself mister TC Nagiya, मान लो मैं ऐसे लिखता हूँ, है ना, तो ये इस तरह से अगर आप इंट्रोडक्शन देते हैं ना तो ये गलत है। आप इसको ऐसा इंट्रोडक्शन ना दें, आप तो क्या बोलें कि I am TC Nagiya, या आपका जो भी नाम है I am mister TC Nagiya, ऐसे बोल रहे हैं आप। तो यहाँ पर जो है सेंटेंस ये करेक्ट होगा, आई से स्टार्ट कीजिए। लेकिन अपन तो कह रहे थे ये कि अकेला सब्जेक्ट का वर्ब का सब्जेक्ट नहीं हो सकता, ये कैसे? इस तरह का क्वेश्चन, एरर का क्वेश्चन कैसे आएगा, करेक्शन ऑफ the sentence का क्वेश्चन कैसे आ जाएगा? तो ये सेंटेंस इस तरह से आ जाएगा कि she and my self, She and myself went to see a movie और नो एरर, नो एरर, ये सेंटेंस है। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट हो गया, ये सेंटेंस का सी पार्ट हो गया और ये डी। अब क्या है question, she and myself went to see a movie. अब ये वेंट वर्ब, ये क्या है वर्ब, और वर्ब से पहले ये अकेला ही आ रहा है। आप सोच रहे हो अकेला क्यों है सब, ये शी भी तो है, ये शी अलग सब्जेक्ट है भैया, एंड से पहले आ रहा है, ये एक ये है और एक ये है, दो सब्जेक्ट हो गए ना, पर ये तो अकेला ही आ रहा है ना, ये एंड के बाद तो अलग सब्जेक्ट है, ये अकेला नहीं आ सकता, इससे पहले क्या आना चाहिए, या तो आई आना चाहिए, she and I myself went to see a movie, या फिर इस my self को हटा ही दिया जाए, ओनली I लिखा जाए तो भी सेंटेंस गलत नहीं होगा, फिर भी सेंटेंस सही होगा। तो इसका मतलब ये अगर आप ऐसे लिखते हो she and myself went to see a movie तो ये गलत होगा। आप my self से पहले आई लगा दो या फिर my self को हटा ही दो, आप अकेला इसको नहीं लिख सकते my self को। आप सोच रहे हो अकेला कहाँ है साहब, ये शी भी तो है, तो ये शी अलग सब्जेक्ट है भैया, एंड से जुड़े हुए दो सब्जेक्ट हैं, ये शी अलग सब्जेक्ट है, my self के लिए नहीं आया है, और my self अकेला नहीं होगा, इससे पहले आई होगा या फिर अकेला आई चलेगा, अकेला my self नहीं होगा। इस तरह का क्वेश्चन 100% पूछा ही जाता है, तो आप देख लेंगे प्रीवियस पेपर, तो वहाँ पर भी आपको मिलेगा। तो she and myself went to see a movie में आप अकेला my self इस वर्ब से पहले नहीं लिख सकते, इससे पहले आपको आई लगाना पड़ेगा। आई लगाओगे तो ये सेंटेंस सही हो जाएगा। तो ये करेक्ट सेंटेंस क्या बनेगा, she and I myself went to see a movie. चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला रूल क्या है, अगला रूल भी इसी से रिलेटेड है। जैसे कुछ वर्ब्स होती हैं, कुछ वर्ब्स कौन सी, जैसे हाइड, हाइड माने छुपाना, जैसे बाथ नहाना, जैसे कीप रखना, जैसे क्वालिफाई करना, क्वालिफाई, ठीक है, हाइड, बाथ, कीप, क्वालिफाई, या टर्न, या बर्न, या ब्रस्ट, ब्रस्ट माने फूटना। ये ऐसी वर्ब हैं, ये जितनी भी आपको वर्ब दिखाई दे रही है ना, जितनी भी आपको वर्ब दिखाई दे रही हैं, यहाँ पर रूल है कि इनके बाद सेल्फ या सेल्स वाला शब्द नहीं आएगा। ये जो बाद में आता है ना तो इसको रिफ्लेक्सिव कहते हैं, लेकिन इसको क्या कहते हैं ये छोड़ो आप तो ये याद रखना, ये वर्ब जो दिखाई दे रही है ना आपको, इनके बाद सेल्फ और सेल्स वाला शब्द नहीं आएगा। आ गया तो सेंटेंस में करेक्शन होगा। जैसे मान लो ये लिखते हैं अपन, he hid himself, he hid himself behind a tree, behind a tree, उसने अपने आप को पेड़ के पीछे छिपाया। अब ये सेंटेंस का इस तरह का क्वेश्चन है। अब ये सेंटेंस में ए पार्ट है, ये सेंटेंस में बी पार्ट है, ये सेंटेंस में सी पार्ट है और ये सेंटेंस में डी पार्ट है। इसी तरह दूसरा क्वेश्चन ये है कि I bathed myself, I bathed myself in the river, in the river. इसका अर्थ है कि मैं नदी में स्वयं नहाया। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है और ये सेंटेंस का बी पार्ट, ये सी और डी। हम कह रहे थे कि hide, bath, keep, qualify, turn, burn, bus के बाद ये सेल्फ और सेल्स वाला शब्द नहीं आना चाहिए। यहाँ तो हाइड की सेकंड फॉर्म है हिड। आप सोच रहे हो हाइड क्यों नहीं लिखा, हाइड फर्स्ट फॉर्म है, इसकी सेकंड फॉर्म हिड होती है, HID। अब इसके बाद सेल्फ वाला वर्ड नहीं आना चाहिए ना, तो हिम सेल्फ नहीं आना चाहिए। बी पार्ट में गलती है, गलती है तो वही आंसर है। He hid behind a tree, ऐसा होना चाहिए था। I bathed myself, myself नहीं आना चाहिए, बाथ के बाद भी नहीं आना चाहिए, तो ये गलत है। ये सीधा होना चाहिए I bathed in the river, इतना ही सही था। इसी तरह अगर अपन ऐसे लिखते हैं कि she qualified herself in the RAS exam, in the RAS exam. अगर इस सेंटेंस में भी देखें तो क्वालिफाइड के बाद आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को नहीं लिख सकते, ये सेल्फ और सेल्फ वाला वर्ड नहीं लिख सकते। तो इन वर्ब को हमेशा दिमाग में रखें, इन वर्ब के बाद आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज़ नहीं कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट रूल देखें एक और। अगला रूल क्या है? अगला रूल है कि एक होता है ईच अदर, एक होता है ईच अदर और एक होता है वन अनदर। एक ईच अदर, एक वन अनदर। ईच अदर का यूज़ तो ओनली दो के लिए किया जाता है और वन अनदर का यूज़ होता है more than two, more than two, दो से ज़्यादा के लिए। ईच अदर का प्रयोग केवल दो के लिए और वन अनदर जो होता है दो से ज़्यादा के लिए होता है। एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। जैसे क्वेश्चन ये है कि two brothers Two brothers like one another, two brothers like one another, दो भाई जो है एक दूसरे को पसंद करते हैं। यहाँ पर ये मान लो ए पार्ट होता, ये सेंटेंस का बी पार्ट होता और ये सी होता, ये डी। अब देखो कितने ब्रदर हैं, टू, दो के लिए तो फिर वन अनदर का यूज़ नहीं कर सकते ना, दो से ज़्यादा के लिए होता है वन अनदर। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए था ईच अदर। दो के लिए हम ईच अदर का यूज़ करते हैं, दो से ज़्यादा के लिए हम वन अनदर यूज़ करते हैं। तो हम अगर ऐसे लिखते all the brothers like each other, all the brothers like each other, तो आप ऑल the brothers तो दो से ज़्यादा हो गए ना, तो फिर हम ईच अदर का यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पर किसका यूज़ होगा, वन अनदर का यूज़ होगा। तो दोस्तों आज इतने ही रूल, अगली क्लास में फिर हम कुछ और अच्छे रूल्स के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। करेक्शन ऑफ the sentence हमारा ये फर्स्ट टॉपिक ही चल रहा है और इसकी आज की हमारी क्लास थी क्लास नंबर 5। तो आप जुड़े रहिए हमारे साथ RS main English के लिए। ये जो ऑफिसर बैच हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एकदम निःशुल्क आप लोगों के लिए चलाया है, इसमें 80 नंबर की जो भी english आएगी RS में, वो सारी चीज़ें हम आपको फ्री करवाएंगे और अच्छी कराएंगे। तो करेक्शन ऑफ the sentences हमारा ये फर्स्ट ही टॉपिक है, इसमें ये क्लास नंबर 5 है। इससे पहले भी 4 क्लासेस हो चुकी हैं और धीरे धीरे जितना भी सिलेबस है उस पूरे सिलेबस को आपको कवर करवाया जाएगा। अगली क्लास में फिर मिलते हैं। नमस्कार।